नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, मैं हूं Manish Kushwaha. यह जो आप देख रहे हैं दस एकड़ का तंबाकू का प्लॉट है। यह आगे आप पीछे देख सकते हैं, यह लगभग पूरे गांव में तंबाकू की खेती ही की गई है। पिछले बार जब मैंने तंबाकू का खेती का वीडियो बनाया था तो बहुत सारे लोगों का सवाल था कमेंट में कि तंबाकू का प्रोसेस कैसे किया जाता है और तंबाकू अगर हम लोग रोपे तो उसको बेचे कहाँ, तो उसके बारे में चलिए हम आप लोग को इस वीडियो में पूरा जानकारी देंगे। अभी यह देख रहे हैं पूरा फसल तैयार हो चुका है। जब तंबाकू का जो फसल होता है तैयार जब हो जाता है तो यह जो पत्ता होता है ऊपर की तरफ उठ जाता है और इसमें बबल मतलब दाने दाने की तरह निकल जाता है। यह आप देख सकते हैं, मैं पत्ते को आपको तोड़ के दिखाता हूँ। यह आप क्लियरली देख सकते हैं इसमें किस किस तरह से दाना उठ चुका है। जब यह तैयार हो जाता है तो यह पूरा पत्ता अलग अलग हो जाता हो जाता है तो सात से आठ पत्ता एक पौधे में रहता है। इसमें अगर इसको छोड़ दिया जाए, अगर इसको तोड़ा नहीं जाए तो यह बहुत इतना बड़ा लगभग पौधा हो जाता है, लगभग छः फीट सात फीट का हो जाता है और उसमें बहुत सारा पौधा होने के कारण निकोटिन की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। इसको इसीलिए तोड़ा जाता है। इसमें तोड़ करके पाँच छः पत्ता ही इसमें रखा जाता है, कहीं कहीं आठ दस भी पत्ता रखा जाता है, क्योंकि जो पूरे पेड़ का जो निकोटिन है वह उन्हीं पत्तों में जाए, और नहीं तो अगर पूरा हम लोग छोड़ देंगे तो पूरा पेड़ में निकोटिन फैल जाएगा और पत्ता उतना क्वालिटी नहीं रहेगा। तंबाकू जो होता है यह भी अलग अलग क्षेत्र के हिसाब से इसका यूज़ किया जाता है। कहीं कहीं का तंबाकू बहुत बेस्ट होता है, कहीं कहीं के तंबाकू में निकोटिन की मात्रा कम होती है। कहीं सिगरेट में यूज किया जाता है या फिर जो खैनी तंबाकू जो रॉ फॉर्म में खाया जाता है, तो सबका अलग अलग क्वालिटी के तंबाकू के ऊपर निर्भर करता है कि कौन किसके लिए यूज़ किया जाएगा। तो चलिए हम इसके बारे में पूरा प्रोसेस आप लोगों को दिखाते हैं। यह आप देख सकते हैं बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी का तंबाकू है। कहा जाता है कि जितना ज़्यादा ऊपर दाना दाना उठा हुआ रहेगा उतना अच्छा तंबाकू होता है। यह आप देख सकते हैं इस पर बहुत ज़्यादा दाना की तरह उठा हुआ है। अभी तंबाकू को काटा जा रहा है। तंबाकू को जनरली हम हार्वेस्ट मार्च या अप्रैल महीने में किया जाता है। अभी अप्रैल का महीना है और अभी इसको काटा जा रहा है और इसको काटने के बाद कुछ दिन सुखाया जाएगा, उसके बाद व्यापारी आकर के खेत में से ले जाएंगे। वह वीडियो भी हम आप लोग को दिखाएंगे, इसका सुखाने का पूरा प्रोसेस भी आप लोग को दिखाएंगे। तंबाकू को सामान्यतः अक्टूबर के महीने में लगाया जाता है, कुछ किसान नवंबर में भी लगाते हैं। तंबाकू की सबसे अच्छी बात यह है कि जो आप देख पा रहे हैं जड़ से ऊपर जो इसका तना काटा गया है, इसका तना से लेके जड़ तक हर एक पार्ट इसका बिक जाता है। सभी कोई ना कोई काम में आ ही जाता है। यह आप देख सकते हैं कितना मोटा इसका तना है, बहुत अच्छी क्वालिटी का यह तंबाकू है। अभी यह भाई तंबाकू को काट रहे हैं और इसको काटने के बाद इसको खेत में ही सुखाया जाएगा। खेत में ही इसको दो तीन दिन तक सुखाया जाएगा। यह आप देख सकते हैं यह सूख चुका है, नीचे से कुछ इसका जड़ वाला पार्ट है। दोस्तों वैसे तो हमारे पास तंबाकू का कई सारा प्लॉट है, मगर अगर आपको एक एकड़ का अगर हिसाब बताएं तो मोटा मोटी हम लोग को एक एकड़ में साठ हज़ार रुपया खर्च पड़ जाता है, जिसमें जो बुआई का है या फिर पानी पटाने से लेके हर एक खर्च लगभग साठ हज़ार रुपया में आ जाता है। अगर इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी जा सकता है, अगर आप अपने से खुद से ज़्यादा काम करते हैं या फिर अगर आपके पास ज़्यादा खेत है, अगर आप लेबर से करवाते हैं तो थोड़ा बहुत खर्च मतलब ऊपर नीचे भी जा सकता है, लेकिन साठ हज़ार के आसपास में ही रहता है खर्च। और इसके फ़ायदे की बात करें तो लगभग अमूमन सात हज़ार रुपये कट्ठा यह तंबाकू बिकता है, सात हज़ार से दस हज़ार रुपये तक। जो अच्छा क्वालिटी का होता है वो दस हज़ार रुपये बिकता है। अगर एकड़ का हिसाब देखें तो लगभग डेढ़ लाख रुपये मतलब प्रति एकड़ के हिसाब से मिनिमम कम से कम डेढ़ लाख रुपये प्रति एकड़ बिकेगा। ज़्यादा से ज़्यादा जाएगा तो आपको दो लाख तीस हज़ार, दो लाख बीस हज़ार के आसपास भी जा सकता है। दो लाख रुपये प्रति एकड़ मोटा मोटी हिसाब है। यह जो आप देख रहे हैं खेत में लगभग चार दिन से यह सूख रहा है। कल या परसों आकर के इसको व्यापारी उठा कर ले जाएंगे। यह बेचने के लिए जो खेत में जब फसल लगा हुआ रहता है तंबाकू, उसी समय व्यापारी से यह दाम जो इसका होता है यह तय कर लिया जाता है और बाद में यह व्यापारी आकर के इसको खेत से उठा करके ले जाते हैं। यह जो आप अभी वीडियो देख रहे हैं यह सातवें दिन का वीडियो है। कल यानी आठवें दिन व्यापारी आकर के इसको लोड करके ले जाएंगे। यह जो आप वीडियो देख रहे हैं अभी लोडिंग के समय का वीडियो है। आठवें दिन आज व्यापारी आकर के इसको खेत में से लोड करवा रहे हैं। मैंने व्यापारी से भी इसके बारे में विस्तृत तौर पे बातचीत की है, वह वीडियो मैं एंड स्क्रीन में दे दूंगा, आप वह जाकर भी देख सकते हैं। बाकी अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल Farming technology को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और आप फार्मिंग से संबंधित और वीडियो देखना चाहते हैं तो राइट वाला प्लेलिस्ट ज़रूर देखें। धन्यवाद।